हलो दोस्तों कैसाब लोग मेरा नावा रोजगान आप दिए टेक बोक्ट दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडिएग नियूज बहुत ही जबरजस्थ है बहुत सारे चीज लाउंच हुए तो चलिए वीडियो शुरू करकर तो पहले बात करते हैं दोस्तों मोटरोला एज और H Plus की ये दू फोन लॉंच हुए दोस्तो एज जो है Snapdragon 765 प्रोसेसर पे और H Plus जो है Snapdragon 865 प्रोसेसर पे दोनों ही फोन बहुत ही जबर्जस इस स्पेसिफिकेशन के साथ लॉंच हुए दोस्तो और बहुत सारी चीज़ इसमें चलिए बात करते हैं एक एक करके तो दोनों का दोस्तो ऐसा पता है जा रहा है जो H Plus है उसकी जो प्राइस कं से कं दोस्तो 76,000 रुपीोगोट है और उससे नीचे दोस्तो 50,000 तक ऐज है दोस्तो अब बात करते इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसक का जो कैमरा है में मोटीव वह ही है दोस्तो एजवाइज पलेस में 108 मेगा्पिक्सल का कैम痠 है, फिर 16 मेगा-पिक्सल का है फिर 16 मेगा-पिक्सल का है, फिर 16 मेगा-पिक्सल का है। पर दोस्तों 5 वार्ट का reverse wireless charging है, तो इस तरह का कुछ ही phone पह आया है दोस्तों और ये launch हुआ है, बहुत ही जबर्जस देखने को लग रहा है, इसमें 90 Hz का डिस्पले है, जो वाटरफॉल डिस्पले दोस्तों, सुपर एमोलेट डिस्पले है, काफी जबर्जस लगता है, और इसकी कुछ कैमरा सेंपल आई है, जो स्क्रीन में आप देख सकते हैं, तो इस तरह का कुछ है, आपको क्या लगता है, ये फोन कैसा आप हमें जरूर बताई है, चलिए दोस्तों, बात करते हैं, रेडमी 10X की, ये नया फोन आया दोस्तों, जो टेनों में लिश्ट हो गया है, चैना में ब बता रहो दोस्तों, कि ये जब फोन इंडिया में आयागा, तो रेडमी नोट 9 के नाम से आएगा, तो इस तरह की कुछ डिटेल आई, आपको क्या लगता है, कि ये फोन सही में मस्ट होगा, आप हमें जरूर बताईए, मोई दोस्तों बात करते हैं, मी 10 लाइट 5G की 50X Zoom देगा दोस्तों, 5X Optical Zoom और 10X Hybrid Zoom के साथ ये आएगा, दोस्तों, 27 स्मार्च को जब ये लाउंच होगा, तो आपको दिखाएंगे, लेकिन कैमरा स्ट अब वगएरा, कुछ इस तरह का निकल का आया है, जो आप देख सकते हैं, काफी जबर्जस लग रहा है ये फोन, और जब ये आएगा तो इसकी सारी डिटेल देख, वहीं दोस्तों बात करते हैं, इसमें बहुत सारी फीचर्स होगी, कुछ इसकी लुक वगएरा आगे है, और 1000 से जजादे Ambient Display होगा, अलग तरह का दोस्तों, डार्क मोड वगएरा होने वाला है, और बहुत ही जजादा ये क टूजी वह भी आपका फोन में रहेगा तो वीडियो कालिंग कर लेंगे इस तरह का कमपणी का कहना है वहीं दोस्तों बात करते हैं कि साइंसदानों ने यह चीज़ किया है कि नियूरो साइंस और दोस्तों अर्टिफिशियल इंटलेजन को मिला कि यह चीज बना रहे है मतलब जार्विस टाइप का कुछ बना रहे दोस्तों आपको क्या लगता है कि फीचर्स में हमें मिलने वाला है आप हमें जरूर बताए हुआए हुआवी के तो हुआवी का किरन एवन चीप यह बनाने वाला है चीप यह बनाने वाला दोस्तों जब आएगा तो इसकी सारी डीटेल देंगे बात करते हैं तो सेंसें के जाते है लिए है 122 इसको रैंक मिला है पॉइंट मिला आपको क्या लगता है कि ये कैमरा कैसा आप हमें जरूर बताएं वहीं दोस्तों बात करते हैं Samsung Galaxy A21 को इसे FTC Certification मिल चुक है 15W को Fast Charging वगएरा इसमें होने वाला बात करते हैं इसके ये मौसम वगएरा भी बताएगा अगर आपके पास है तो अपडेट करिए बहुत सारी facility मिलेगी वहीं दोस्तों बात करते हैं Realme Buds की इसका नया नेक वाला Bud आने वाला है दोस्तों headphone जो दोस्तों NCC Certification में लिश्ट हो गया है जो देखने में 4822 का और 16 प्लस 2 का दोस्तों Selfie Camera है बात करते है इसके प्राइस के तो starting variant जो हुआ है दोस्तों 1999 यूआन मतलब दोस्तों 21,500 रूपा में ये 5G phone दे रहा है इंडिया में कब तक आएगा दोस्तों ये जब यह आएगा तो इसकी सारी डीटेल देंगो वहीं दोस्तों बात करते है आईफोन SE की तो अंतुदू बिंग मार्ग में ये लिश्ट हुआ है दोस्तों जो स्कोर आया है 4,52,166 तो इस तरह का कुछ है ये सी काफी ख़तरनाक लग रहा हुई दोस्तों बात करते है आईफोन के दूसरे डिवाइस की की अंतुदू की स्कोर में कोन है तो सबसे उपर में है दोस्तों iPad Pro 4G दोस्तों इसका जो अंतुदू बिंग मार्च इसको राया है 7,47,300 इस तरह का कुछ है चलिए दोस्तों बात करते है आईकोन नहीं तुरी 5G ये आई लाँच हो गया दोस्तों 12GB RAM के साथ बहुत ही जबर्जस फोन है और ऐसा बता आजार है इसमें 104W का डिस्पले दोस करके आपको बता रहा है दोस्तों चारह अलग-अलग वेरियंट है 618,828,256 और दोस्तों 12,108,256 होता तो ज्यादा अच्छा होता पास करते है इसके स्पेसिफिकेशन के स्नाइपड़कर 865 का प्रोसेसर है 6.6 इंच का सुपर एमोलेट डिस्पले 48,13,13 और 2 का दोस्तों रेर कैमरा 16 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा 4440 मिलियम पेर की बैटरी है तो यह ही है दोस्तों आपको क्या लगता है यह फोन कैसा होगा आप हमें जरूर बता है वहीं दोस्तों बात करते है गूगल पिक्सल 4A की तो यह कंफर्म हो गया स्नाइप ड्रागन 730 प्रोसेसर के सा होगा 6.4 इंच का सुपर एंबॉलेट डिस्पले होगा दोस्तों इसमें 488 22 का दोस्तों रेर कैमरा 16 मेगा पिक्सल के सेलफी कैमरा 4025 मिलियम पेर के बैटरी जूम वागर होगा कि नहीं पता वहीं दोस्तों इसका पोश्टर आ गया जो इस तरह का है देखने में दोस्तों आपको क्या लगता अब जरूरा है चलिए दोस्तों टेक्स होती होता हम उमीद वीडियो पसंद आया तो लाइक करें नहीं माना तो चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह का टेक्नियूस और पहुत सारा चीज़ हम आपको देते हैं चलिए दोस्तों फिर में तैने इस